सर इस explanation के basis पे जो सपने सच होते हैं या जो सपने सच नहीं होते हैं तो इनका कुछ particular timing है या बहुत प्रासंगिक प्रश्ण है आपका दिखिए जो सपने दिन में देखे जाएं वो कभी भी साकार नहीं होते कहावत भी है कि दिन में ही सपने देखता है दिवास वपनम विस्मृति है दूसरा विस्मृति का यह आप एक और मतलब है यह आपने सपना देखा और आपकी विस्मृति से वो चला गया यादी नहीं आ रहा है तो भूली जाए उसको तीसरा दीरगह रस्वेती जो बहुत ल वो तश्चा प्रार्तितहा कल पे तो ओचा जो आपनी कलपनाए हैं फैंटेसीज हैं या आपकी डिजायर से या जो आपने दिन में देखा सुना एक्सपीरियंस किया वो भी कभी मैनिफेस्टर नहीं होते लेकिन पूरवरात्रे चिरात्फलम द्रश्टम करोती तो च्छम दीखिए सपने दो ही समय पे देखते हैं या तो पूरवरात्र में या अपर रात्र में बनादा भोर में सुबह जो सपने पहली रात्री में देखते हैं दीखिए उस समय पर उन्होंने आज कलिए बोलते हैं R.E.M. और N.R.E.M. rotatory eyeball movement या non-rotatory तो जब बच्चा कोई व्यक्ति इंसान deep sleep में चला जाता है और आप eyeball देखते हैं तो वो fix होती है तो that is a stage उसमें तुरी अवस्था में है कोई सपना नहीं चल रहा है लेकिन जब प्रारंब का समय होता है जब आदमी just went into sleep उस समय पर उसकी eyeball move करती है उसको REM कहते है rotatory eyeball movement उस समय पर यदि जो सपने आते हैं पूरवरात्रो पूरवरात्र में वो चरात फलम देखिए वो फल तो देते हैं immediate नहीं वो एक साल बाद, छे मेने के बाद में they can manifest लेकिन तुछ चमचा वो बहुत impact नहीं करते है हलका सा उनका result होता है मतलब वो आपकी छे मेने या एक साल बाद में क्या घटना घटने वाली है उसकी सुचना देते हैं लेकिन वो सपने जो गो सरगे मतलब ब्राह्मे मूर्थ को गो सरग कहा गया है रात खतम हुई दिन शुरू होने के टाइम है उस समय पर जो सपने आते हैं वो भी कहते हैं कि निद्रया यदि वो एक्तम आप निद्रा से जग जाओ उस अपना जरूर साकार होता है लेकि यदि फिर से सो गए नीद आ गई तो फिर वो कवर अप हो जाता है क्योंकि एक एमोशन है ड्रीम, एमोशन की एक्स्प्रेशन है मौर्निंग टाइम में आरी एम में बॉड़ी पारलाइस होती है सपने आ रहे होते हैं नहीं तो आदमी उसमें मुव्मेंट शुरू कर सकता है बहुत धीरे धीरे बाहर आता है स्लीप से इसी लिए तो वो जो स्टेट है मौर्निंग की उस समय के जो सपने हैं उनके कभी भी अनुअपहत होने चाहिए अनुअपहत मतलब है कोई डिस्टब न कर दे लो अरे तुमने मेरी सपने खराब कर दिया सपने आ रहे थे अतनी अच्छे तुमने जगा दिया मुझे तो उस तरह से कोई उसकी नीन को तोड़े ना अपने आप चप अंदर से आप उठ जाएं वो सपना नश्यत रूप से सकार होता है और वो भी कौन सा जो अर्ली मॉर्निंग का है जो आरियेम ऑफ मॉर्निंग आरियेम इवनिंग का सकार होता है पर वो बहुत लेट होता है ये इमीडियेट होने वाले सपने हैं पंद्रा वीज दिन के अंदर